दोस्तों, आप सभी का SPSHUKLA EDUCATE channel में। तो देखिए दोस्तों, आज हम आपके सामने लेके आए हैं संज्ञा के विकारक तत्वों में। आपको जैसा कि नेक्स्ट क्लास, जो पिछली क्लास हुई थी उसमें हमने बताया था लिंग के बारे में, लिंग कैसे पहचानते हैं उसके बारे में। आज की क्लास में हम बात करेंगे वचन। वचन से किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रहे हैं, ये एक बेसिक तरीके से लेके कौन अगर देखा जाए तो स्टैंडर्ड तरीके तक का कोशिश करना है कि आपको स्टैंडर्ड तरीके से पढ़ाया जाए, जिसके बाद कोई भी क्वेश्चंस आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से बाहर न जाएं। चाहे आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हों, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात कर लीजिए, चाहे यूपी पुलिस के लिए तैयारी कर रहे हों, यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हों, लेखपाल की तैयारी कर रहे हों, एसआई की तैयारी कर रहे हों, या किसी भी one day exam की तैयारी कर रहे हों जहां पर हिंदी आता है, हिंदी में वचन आता है, तो वचन का इतना स्टैंडर्ड तरीका, इसके बाहर से कहीं से क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे बात करें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, जिससे इसी तरीके से सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज आप तक आसानी से मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वचन का शाब्दिक अर्थ होता है संख्या वचन होता है। संख्या वचन को ही वचन कहते हैं। वचन का एक अर्थ कहना भी होता है। संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु के एक से अधिक होने या एक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। अर्थात संज्ञा के जिस रूप से संख्या का बोध हो उसे वचन कहते हैं। अर्थात संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के जिस रूप से हमें संख्या का बोध होता है, हमें संख्या का पता चले, उसे वचन कहते हैं। जैसे लड़की खेलती है, लड़कियां खेलती हैं। अभी यहाँ पे देखिए एक लड़की की बात हो रही है, यहाँ पे कई लड़कियां हो गई, लड़कियां खेलती हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा वचन यानी दो प्रकार के होते हैं। वचन के भेद अब देखेंगे कितने भेद होते हैं। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। नाम से लग रहा है एक वचन और बहुवचन। एक वचन क्या होता है बता दें तो जिस शब्द के कारण हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, पदार्थ आदि के एक होने का पता चले उसे एक वचन कहते हैं। जैसे लड़का, लड़की, गाय, सिपाही, बच्चा, कपड़ा, माता, पिता, माला, पुस्तक, स्त्री, टोपी, बंदर, मोर, बेटी, घोड़ा, नदी, कमरा, घड़ी, घर, पर्वत, मैं, वह, यह, रुपया, बकरी, गाड़ी, माली, अध्यापक, केला, चिड़िया, संतरा, गमला, तोता, चूहा आदि। ये सब एक वचन है। बहुवचन क्या होता है? जिस विकारी शब्द या संज्ञा के कारण हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, पदार्थ आदि के एक से अधिक होने का पता चलता है उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे लड़के, गायें, कपड़े, टोपियां, मालाएं, माताएं, पुस्तकें, वधुएं, गुरुजन, रोटियां, पेंसिलें, स्त्रियां, बेटे, बेटियां, केले, गमले, चूहे, तोते, घोड़े, घरों, पर्वतों, नदियों, हम, वे, ये, लताएं, लड़कियां, गाड़ियां, बकरियां, रुपए आदि। ये सब क्या हैं? आपका बहुवचन है। अब देखिए, जब हम संस्कृत के जो है वचन पढ़ते हैं तो संस्कृत में बहुवचन, संस्कृत में वचन जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। लेकिन हिंदी में वचन दो ही प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। तो देखिए, एक वचन और बहुवचन के कुछ उदाहरण हैं, कुछ नियम हैं जो हम साधारणतः देखिए वचन दो तरीके से पढ़ा जाता है। एक तो कुछ रूल्स होते हैं, उन्हें याद करके यानी विभक्तियों के आधार पर या प्रत्यय के आधार पर याद करते हैं, और दूसरा जो है हम किसी भी वर्ड को जो है सेंटेंस में यानी वाक्य में प्रयोग कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं प्रयोग के बाद क्या इसमें सार्थक लग रहा है, क्या निरर्थक लग रहा है, उसके आधार पर भी समझ जाते हैं कि इसमें एक वचन होगा कि बहुवचन होगा। जैसे ही वाक्य का प्रयोग करके, जैसे लड़की और लड़कियां हैं दिया था, तो लड़की गाना गाती है, लड़कियां गाना गाती हैं। जैसे ही हमने वाक्य प्रयोग किया हमको समझ में आ गया कि लड़की क्या है, एक वचन है, लड़कियां क्या हैं, बहुवचन है। तो ठीक उसी प्रकार से हम दो तीन तरीके से जो है कोशिश करते हैं बताने का भी कि आपको तीन तरीके से बताया जाए, जिससे आपको कभी भी भविष्य में कोई भी क्वेश्चंस कहीं भी किसी भी एग्जाम में आप बैठिए तो गलत ना हो। तो पहला नियम, पहले ही पॉइंट दिया है, आदरणीय या सम्मानीय व्यक्तियों के लिए बहुवचन का भी प्रयोग होता है, लेकिन एक वचन व्यक्तिवाचक संज्ञा को बहुवचन में ही प्रयोग कर दिया जाता है। जैसे गांधी जी चंपारण आए थे। इसके बाद है शास्त्री जी बहुत ही सरल स्वभाव के थे, गुरुजी आज नहीं आए, पापा जी कल कलकत्ता जाएंगे, गांधी जी छुआछूत के विरोधी थे, श्री रामचंद्र जी वीर थे। यानी आपको देखिए फिर से रिवर्स करके बताएं क्या कहा कि आदरणीय या सम्मानीय व्यक्तियों के लिए बहुवचन का भी प्रयोग होता है, लेकिन एक वचन व्यक्तिवाचक संज्ञा को बहुवचन में ही प्रयोग कर दिया जाता है। यानी ये सब किसमें है, एक वचन ही है, एक ही वचन है। गांधी जी कई नहीं थे, गांधी जी एक थे, शास्त्री जी एक थे, गुरु जी के लिए ही कहा जा रहा है जो क्लास में नहीं आए, पापा जी के लिए ही कहा जाता है, लेकिन इनके लिए यूज क्या किया गया, बहुवचन का प्रयोग करते हैं। ऐसे ही हम वाक्य का प्रयोग करके चीज़ों को समझ सकते हैं। सेकंड दिया है एक वचन और बहुवचन का प्रयोग संबंध दर्शाने के लिए समान रूप से किया जाता है। यानी किसी से रिलेशंस शो करना होगा तो उसके लिए एक वचन और बहुवचन दोनों का प्रयोग समान रूप से कर सकते हैं, चाहे एक वचन करें चाहे बहुवचन करें, दोनों वर्ड दोनों सेंटेंस क्या होगा, सही होगा। जैसे नाना, मामी, ताई, ताऊ, नानी, मामा, चाचा, चाची, दादा, दादी आदि। अब ये सब ऐसे वर्ड हैं, इनमें चाहे हम एक वचन के लिए प्रयोग करें चाहे बहुवचन के लिए प्रयोग करें, दोनों स्थितियों में ये समान रूप से रहते हैं। जैसे कहा जाए कि नाना जी आए हैं, नाना जी नहीं आए हैं, तो अब देखिए इसमें एक वचन के लिए भी कर सकते हैं, बहुवचन के लिए भी कर सकते हैं। नाना लोग नहीं आए हैं, अब वहाँ पे क्या करेंगे, लोग लगा देंगे। इस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं। थर्ड दिया है, थर्ड पॉइंट, द्रव्य की सूचना देने वाले द्रव्य सूचक संज्ञाओं का प्रयोग केवल एक वचन में ही होता है। जैसे तेल, घी, पानी, दूध, दही, लस्सी, रायता आदि, ये सब इनका प्रयोग हम किस में करते हैं, एक वचन में ही प्रयोग करते हैं। जैसा कि आपको दही एक क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास में पूछा था कि दही स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, तो दही क्या है आपका, आ, लिंग पूछा था, दही पुल्लिंग है, दही क्या है, पुल्लिंग है। चलिए क्वेश्चन पॉइंट नंबर फोर है, वचन के कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा ही बहुवचन में किया जाता है। यानी कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग किए जाते हैं। दाम, दर्शन, प्राण, आंसू, लोग, अक्षत, होश, समाचार, हस्ताक्षर, दर्शक, भाग्यकेश, रोम, अश्रु, आशीर्वाद आदि। ये सब चाहे एक वचन में ही प्रयोग क्यों ना हो, लेकिन इनका जब हम सेंटेंस बनाते हैं, वाक्य बनाते हैं, तो हमेशा ये बहुवचन में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे आपके हस्ताक्षर बहुत ही अलग हैं, लोग कहते रहते हैं, आपके दर्शन मिलना मुश्किल है, तुम्हारे जाम तुम्हारे दाम ज़्यादा हैं, आज के समाचार क्या हैं, आपका आशीर्वाद पाकर मैं धन्य हो गया हूँ। तो ये सब वाक्य हुए। पॉइंट नंबर फाइव है, वचन में पुल्लिंग के इकारांत, उकारांत और उकारांत शब्दों का प्रयोग दोनों वचनों में समान रूप से किया जाता है। जैसे एक मुनि, दस मुनि, एक डाकू, दस डाकू, एक आदमी, दस आदमी आदि। कभी-कभी कुछ लोग बड़प्पन दिखाने के लिए वह और मैं की जगह पर वे और हम का प्रयोग करते हैं, यानी वह की जगह वे कर लेते हैं और मैं की जगह हम का प्रयोग करते हैं। जैसे मालिक ने नौकर से कहा कि हम मीटिंग में जा रहे हैं। उसके बाद है, जब गुरुजी घर आए तो वे बहुत खुश थे, हम याद नहीं हमने ऐसा कहा था। इस तरीके के वाक्यों में देखिए पॉइंट नंबर सेवन है, कभी-कभी अच्छा व्यवहार करने के लिए तुम की जगह पर आपका प्रयोग किया जाता है। जैसे आप कहाँ पर गए थे। पॉइंट नंबर एट, दोनों वचनों में जातिवाचक संज्ञा का प्रयोग होता है। जैसे कुत्ता भौंक रहा है, कुत्ते भौंक रहे हैं, तो इसमें कौन सा प्रयोग किया जा रहा है, जातिवाचक संज्ञा कह सकते हैं। शेर जंगल का राजा है, बैल के चार पांव होते हैं। अब देखिए पॉइंट नंबर नाइन, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार इसमें से चांदी एग्जाम में पूछा गया है। धातुओं की जाति बताने वाली संज्ञाओं का प्रयोग एक वचन में ही होता है, यानी जो भी धातुएं होती हैं उनका प्रयोग हमेशा एक वचन में किया जाता है। चाहे हम बात करें सोना, चांदी, धन आदि ये सब एक वचन होते हैं। सोना बहुत महंगा है, चांदी सस्ती है, उसके पास बहुत धन है। इसके बाद पॉइंट नंबर टेन है, गुणवाचक और भाववाचक दोनों संज्ञाओं का प्रयोग एक वचन और बहुवचन दोनों में ही किया जाता है। जैसे मैं उनके धोखे से ग्रस्त हूँ, इन दवाइयों की अनेक खूबियाँ हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की सज्जनता पर सभी मोहित थे, मैं आपकी व्यवस्था को जानता हूँ। पॉइंट नंबर इलेवन है, सिर्फ एक वचन में हर, प्रत्येक और हर एक का प्रयोग होता है, यानी इसका प्रयोग हमेशा एक वचन में ही होता है, हर, प्रत्येक और हर एक का। जैसे आपको उदाहरण दिख रहा है, हर एक कुआं का पानी मीठा नहीं होता, प्रत्येक व्यक्ति यही कहेगा, हर इंसान इस सच को जानता है। पॉइंट नंबर ट्वेल्व, समूहवाचक संज्ञा का प्रयोग केवल एक वचन में ही किया जाता है, यानी जितने समूहवाचक संज्ञा होते हैं उनका प्रयोग एक वचन के लिए ही किया जाता है, एक वचन में होता है। जैसे इस देश की बहुसंख्यक जनता अनपढ़ है, तो अब देखिए यहाँ पर इस देश की बहुसंख्यक जनता अनपढ़ है, तो अनपढ़ का प्रयोग किसके लिए किया गया, एक वचन में ही किया गया, जो कि बहुसंख्यक क्या है, बहुसंख्यक एक समूहवाचक संज्ञा है, लेकिन इसका प्रयोग एक वचन के लिए किया गया। लंगूरों की एक टोली ने बहुत उत्पात मचा रखा है। अब लंगूरों, लंगूरों क्या है, ये एक समूहवाचक संज्ञा है। लंगूरों कई सारे हैं, लेकिन इनका प्रयोग जो हो रहा है वो एक वचन के लिए ही हो रहा है। पॉइंट नंबर थर्टीन है, ज़्यादा समूहों का बोध कराने के लिए समूहवाचक संज्ञा का प्रयोग बहुवचन में किया जाता है। जैसे विद्यार्थियों की बहुत सी टोलियां गई। अकबर की सदी में अनेक देशों की प्रजा पर अनेक अत्याचार होते थे। एक से ज़्यादा अवयवों का प्रयोग बहुवचन में होता है, लेकिन एक वचन में उनके आगे एक लगा दिया जाता है। जैसे आँख, कान, उंगली, पैर, दांत, अंगूठा आदि ये सब हुए। जैसे उदाहरण की बात करें, राधा के दांत चमक रहे थे, मेरे बाल सफ़ेद हो चुके हैं, मेरा एक बाल टूट गया, मेरी एक आंख में खराबी है, मंजू का एक दांत गिर गया। पॉइंट नंबर फिफ्टीन है, करण कारक के शब्द। जैसे अब देखिए करण कारक के शब्द कौन-कौन से हैं, जैसे दिख रहा है जाड़ा, गर्मी, भूख, प्यास आदि को बहुवचन में ही प्रयोग किया जाता है। जैसे बात करें, बेचारा बंदर जाड़े से ठिठुर रहा है, भिखारी भूख से मर रहे हैं या भूखे मर रहे हैं। पॉइंट नंबर सिक्सटीन है, कभी-कभी कुछ एकवचन संज्ञा शब्दों के साथ गुण, लोग, जन, समूह, वृंद, दल, गण, जाति आदि शब्दों का प्रयोग करके बहुवचन बनाया जाता है। जैसे छात्रगण, अब ये क्या हो गया, बहुवचन। छात्रगण बहुत व्यस्त होते हैं, मजदूर लोग काम कर रहे हैं, स्त्री जाति बहुत संघर्ष कर रही है। तो ये क्या हुआ, बहुवचन में चेंज कर दिया गया। ये था हमने वाक्यों के सहारे से, वाक्यों का प्रयोग करके किस तरीके से हमने बनाया जो है। अब हम आपको बताते हैं कुछ एक वचन से बहुवचन बनाने के नियम जो कि आप याद करके डायरेक्टली कर सकते हैं। नंबर एक, पहला नियम है, जब आकारांत के पुल्लिंग शब्दों में बड़ा आ की जगह पर ए लगा दिया जाता है तब पर भी ये क्या होता है, एक वचन से बहुवचन में चेंज हो जाता है। जैसे जूता जूते, तारा तारे, लड़का लड़के, घोड़ा घोड़े, बेटा बेटे, मुर्गा मुर्गे, कपड़ा कपड़े, गधा गधे। इसके बाद है कौआ कौवे, केला केले, पेड़ा पेड़े, कुत्ता कुत्ते, कमरा कमरे। दूसरा नियम है, जब अकारांत, क्या है, अकारांत के स्त्रीलिंग शब्दों में छोटा आ की जगह पर ए लगा दिया जाता है तब पर भी ये एक वचन से बहुवचन में चेंज हो जाता है। जैसे कलम कलमे, बात बातें, रात रातें। ये सब, ये भी चीज़ें पकड़ते हुए आप चला करिए कि यहाँ पे पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है, तो आपको चीज़ें कंफर्म होते जाएगा। इसीलिए पहले वचन ही, वचन के पहले लिंग पढ़ाया जाता है। लिंग आपने पढ़ा तो यानी अभी यहाँ से देखिए आकारांत के स्त्रीलिंग, यानी ये सब क्या हैं, स्त्रीलिंग शब्द हैं। कलम, बात, रातें, ये सब क्या हैं, स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग को हम चेंज कर रहे हैं। जैसे आँख आँखें, पुस्तक पुस्तकें, किताब किताबें, गाय गायें, बहन बहनें, झील झीलें, सड़क सड़कें, दवात दवाते। इसके बाद थर्ड है, जब आकारांत के स्त्रीलिंग शब्दों की जगह बड़ा आ की जगह ए कर दिया जाता है तब पर भी ये एक वचन से बहुवचन में चेंज हो जाता है। जैसे कविता कविताएं, लता लताएं, अध्यापिका अध्यापिकाएं, कन्या कन्याएं, माता माताएं, भुजा भुजाएं, पत्रिका पत्रिकाएं, शाखा शाखाएं, कामना कामनाएं, कथा कथाएं। इसीलिए एक ट्रिक बताया जाता है कि जहाँ पर ऊपर चंद्रबिंदी होती है वो क्या होता है, बहुवचन होता है। क्या होता है, बहुवचन होता है। क्योंकि हमने चेंज किया है, जैसे कन्या था तो कन्याएं कर दिया तो ऊपर चंद्रबिंदी आ गया, ऐसे करके बिंदी रख दिया गया इस तरीके से। कला कलाएं, वस्तु वस्तुएं, दवा दवाएं आदि। Point number four, rule number four, जब स्त्रीलिंग के शब्दों में या की जगह पर या लगा दिया जाता है तो बिंदिया बिंदिया, चिड़िया चिड़िया, डिबिया डिबिया, गुड़िया गुड़िया, चूहिया चूहिया, या या आ रहा है, बुढ़िया बुढ़िया, लुटिया लुटिया, गैया गैया, कुतिया कुतिया, शक्ति शक्तियाँ, राशि राशियाँ, रीत रीतियाँ, तिथि तिथियाँ आदि। यानी आपको बस ट्रिक यही देखना है कि चंद्रबिंदी आ रही है तो किसमें होगा, वो चंद्रबिंदी आ रही है तो स्त्रीलिंग, ओ चंद्रबिंदी आ रही है तो ये आपका बहुवचन होगा इस तरीके से। क्वेश्चन पॉइंट नंबर फाइव है, जब इकारांत और ईकारांत के स्त्रीलिंग शब्दों में या लगाकर बड़ी ई को छोटी ई कर दिया जाता है तब पर भी बन जाता है। जैसे नीति नीतियाँ, नारी नारियाँ, गति गतियाँ, थाली थालियाँ, रीत रीतियाँ, नदी नदियाँ, लड़की लड़कियाँ, घुड़की घुड़कियाँ, चुटकी चुटकियाँ, टोपी टोपियाँ। यानी अभी भी आप ट्रिक से याद करते जाइए कि चंद्रबिंदी आ रही है तो बहुवचन ही होगा। बाकी तो आप समझ ही रहे हैं कि लिंग में हमने आपको बताया है स्त्रीलिंग कैसे पहचानते हैं, पुल्लिंग कैसे पहचानते हैं, उसे देखते हुए चलिए। रानी रानियाँ, रीति रीतियाँ, थाली थालियाँ, कली कलियाँ, बुद्धि बुद्धियाँ, सखी सखियाँ आदि। इसके बाद रूल नंबर सिक्स है, जब छोटा ऊ बड़ा ऊ बड़ा आ छोटा आ छोटी ई बड़ी ई और औ की जगह ऐ कर दिया जाता है और बड़ा ऊ को ऊ में बदल दिया जाता है, जैसे वस्तु वस्तुएँ, गौ गौएँ। इसके बाद है बहु बहुएँ, वधु वधुएँ, गौ गौएँ, लता लताएँ, माता माताएँ, धातु धातुएँ, धेनु धेनुएँ, लू लुएँ, जू जुएँ, जू जुएँ। इसके बाद है जब दल वृंद वर्ग जन लोग गण आदि शब्दों को जोड़ा जाता है। साधु साधु लोग, बालक बालक गण, अध्यापक अध्यापक वृंद, मित्र मित्र वर्ग, विद्यार्थी विद्यार्थी गण, सेना सेना दल, आप आप लोग, गुरु गुरुजन, श्रोता श्रोता जन। इसके बाद है गरीब गरीब लोग, पाठक पाठक गण, अधिकारी अधिकारी वर्ग, स्त्री स्त्री जन, नारी नारी वृंद, दर्शक दर्शकगण, वृद्ध वृद्धजन, व्यापारी व्यापारी गण, सुधी सुधीजन आदि। इसी तरीके से चेंज कर लेते हैं। इसके बाद रूल नंबर एट है, जब एक वचन और बहुवचन दोनों में शब्द एक समान होते हैं, यानी दोनों में चाहे हम एक वचन में प्रयोग करें चाहे बहुवचन में प्रयोग करें, दोनों में समान होते हैं, तब कैसे करते हैं। तो इसके लिए हमको देखना होता है जो वाक्य बना है, वाक्य दिया है उसमें क्या है। जैसे राजा राजा, नेता नेता, पिता पिता, चाचा, क्षमा, प्रेम, बाजार, दादा, ये सब वर्ड क्या होते हैं, दोनों एक ही जैसे होते हैं। जल, गिरी, योद्धा, फल, पानी, क्रोध, फूल, छात्र आदि, ये सब एक वचन और बहुवचन दोनों में बराबर रहते हैं। इसके बाद देखिए रूल नंबर नेक्स्ट नाइन है, जब शब्दों को दो बार प्रयोग किया जाता है। जब शब्दों को दो बार प्रयोग किया जाता है, जैसे भाई भाई भाई, बहन बहन बहन, गांव गांव गांव, घर घर घर, शहर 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 आदि, ये हुए। अब देखिए ये तो था नियम कुछ कैसे हम चेंज करते हैं। अब इसके बाद देखेंगे विभक्ति सहित संज्ञा के शब्दों के कुछ नियम, विभक्ति के साथ कैसे संज्ञा चेंज होती है उस पर बात करेंगे। पहला पॉइंट दिख रहा है, जब अकारांत, आकारांत और एकारांत के संज्ञा शब्दों में छोटा आ, बड़ा आ तथा ए की जगह पर ओ कर दिया जाता है। जब इन संज्ञाओं के साथ ने, को, का, से आदि परसर्ग होते हैं तब भी इनके साथ ओ लगा दिया जाता है। जैसे पॉइंट देखिए, लड़के को बुलाओ तो लड़कों को बुलाओ हो जाएगा। बच्चे ने गाना गाया, बच्चों ने गाना गाया। नदी का जल बहुत ठंडा है, नदियों का जल बहुत ठंडा है। आदमी से पूछ लो, आदमियों से पूछ लो। लड़के ने पढ़ा, लड़कों ने पढ़ा। गाय ने दूध दिया, गायों ने दूध दिया। चोर का चोर को छोड़ना मत, चोरों को छोड़ना मत। तो इसी तरीके से हम चेंज कर लेते हैं और देख करके पहचान भी जाते हैं कि एक वचन है कि बहुवचन है। सेकंड है, जब संस्कृत की आकारांत और हिंदी की उकारांत, उकारांत, अकारांत और औकारांत में पीछे ओ जोड़ दिया जाता है, तब ओ को जोड़ने के बाद छोटा बड़ा उ को छोटा उ में बदल दिया जाता है। जैसे लता का क्या हो जाएगा, लताओं, लता लताओं, साधु साधुओं, वधु वधुओं, घर घरों, जौ जौओं, दवा दवाओं, दवा दवाओं। अब देखिए पॉइंट नंबर थर्ड है, इसके बाद पॉइंट नंबर थर्ड क्या कह रहा है, जब इकारांत और जब इकारांत और इकारांत संज्ञाओं के पीछे यो जोड़ दिया जाता है तो क्या होता है, बड़ी ई को छोटी ई में बदल दिया जाता है। जैसे मुनि मुनियों, गली गलियों, नदी नदियों, इस तरीके से चेंज करते हैं। साड़ी साड़ियों, श्रीमती श्रीमतियों, गाड़ी गाड़ियों, झाड़ी झाड़ियों आदि इस तरीके से परिवर्तित कर देते हैं। अब देखिए वचन परिवर्तन देखेंगे, एक वचन को बहुवचन में कैसे बदलते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन में। ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है। पत्ता पत्ते, बच्चा बच्चे, बेटा बेटे। इसके बाद देखिए है कपड़ा कपड़े, लड़का लड़के, बात बातें, आँख आँखें, पुस्तक पुस्तकें, किताब किताबें, रुपया रुपए, तिनका तिनके, भेड़ भेड़े, बहन बहनें। इसी तरीके से हम चेंज करते हैं। घोड़ा घोड़े, तस्वीर तस्वीरें, कक्षा कक्षाएँ, ऋतु ऋतुएँ, कमरा कमरे, भाषा भाषाएँ, सेना सेनाएँ, अध्यापिका अध्यापिकाएँ, कविता कविताएँ, वस्तु वस्तुएँ। ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। लता लताएँ, बुढ़िया बुढ़िया, चिड़िया चिड़िया, चूहिया चूहियाँ, गुड़िया गुड़ियाँ, कहानी कहानियाँ, घड़ी घड़ियाँ, कुर्सी कुर्सियाँ, हड्डी हड्डियाँ, मिठाई मिठाइयाँ। इसके बाद है दवाई दवाइयाँ, अल, अलमारी अलमारियाँ, छुट्टी छुट्टियाँ, कवि कविगण, गुरु गुरुजन आदि। तो देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइटल लिखा हुआ है SPSHUKLA EDUCATE channel पे तो आप है ही हैं। लिखा हुआ है कि अगर आप किसी भी टॉपिक का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं। करिए। टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम डाउनलोड करके सर्च बॉक्स में जाके SPSHUKLA EDUCATE search करिए, वहाँ पे आपको हमारा ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे आपको सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट के साथ साथ लिंक, पीडीएफ, सुझाव, जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपको ऐसा दिक्कत होता है तो आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है eight nine five three eight zero six eight five seven, फिर से नोट कर लीजिए eight nine five three eight zero six eight five seven, ये व्हाट्सअप नंबर है। इस पे आप ऐड मी जिसके जिस कंपटीशन के लिए, जिस कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आप preparation कर रहे हैं, लिख करके आप मैसेज करेंगे, आपको ऐड कर दिया जाएगा। बाकी आपको कोई दिक्कत होती है तो आप कॉल कर सकते हैं। आपको नंबर दिख रहा है चौरानवे पचास उनतालीस सड़सठ चौरानवे, यानी nine four five zero three nine six seven nine four पे आप कॉल भी कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। कोई भी सुझाव आप देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ।